अब लोगसभा के चुनाव नजदीक आएगा उस समय फिर फिर हम लोग अपनी बातों को रखेंगे वहां वहां से फिर जो निर्देश होगा वह हम आप तक कनवे करेंगे एक बीच में कुछ नुक्तियां की हैं जिसमें की प्रदेश उपाध्यक्ष सह मुख्याले परभारी हमारे राजेश सिंग जी है राजेश कुमार सिंग जी है प्रदेश उपाध्यक्ष स्री कमलेश कुमार जी है उसके बाद हमारे प्रदेश महासचीब जी है मुकेश कुमार महतो जी उसके बाद हमने युवा प्रकोस्ट हमारे आसिव शेना की भासा में युवा से ना कहा जाता है तो युवा प्रकोस्ट के पर्देशात्यख्षमिरीपाल जी है ।ंके बगनके मारे वकरी कोस्ट के पर्देश हैं तो यहुत लोग यह अपस्तित हैं तो मैंने का नाम बता दिया माकी फिर एक फाराइब modern वहain शिवशेना के मुख्य नेता श्री एकनाथ सिंदे जी के द्वारा मुझे बिहार प्रदेश शिवशेना का प्रदेश अध्यक्ष नुक्त किया गया है। पार्टी है और इसको किसी सब लोग आप लोग जानते ही होंगे तो मुख्य रूप से यहीं बताने के लिए आप लोगों का आप लोगों को यहां बुलाया गया है। निर्देश हुआ वहां से कि अपने अपने राज्यों में हम लोगों को सिवशेना को मजबूत करना है। संगठन पर हम लोगों को विशेश ध्यान देना है। उसी में हम लोग भी अभी संगठन के विस्तार में मुख्य हम लोग का यहीं है कि हम लोग संगठन का विस्तार करें। सिवशेना का पहले से भी बहुत लोग जुड़े हुए हैं। अब जो कि मैं नया प्रदेश ध्यक्ष बना हूँ तो मुझे नई कारेकारणी का यहां गठन करना है। सभी लोगों को लेके जो पुराने लोग हैं जो पहले से जुड़े हुए हैं सिवशेना में। जिला के संगठन मजबूत करना है और हमको गाओं गाओं तक महचना है। यही मुख्य रूप से अभी यह प्लानिंग है शिवशेना का बाकि आप लोग जो कुछना चाहें। अने वाले चुनाओं में शिवशेना क्या करेगी सभी जगास से अपना सीट देखरेकर होगा। देखिए ये कहना अभी थोड़ा प्रिमेच्योर होगा अब देखिए मैं ठीक है मुझे प्रदेश अध्यक्ष नुक्त किया गया है बिहार का लेकर मैं एक साधरन कारे करता हूं और ये चीजे जो हैं ये जो हमारे पार्टी के सीर सनेत्रितों हैं उनको ये निर्णे लेना ह कि हमको क्या करना है वैसे मैं अपनी जानकारी से आपको ये बता दो और आपसब लिख जानते हैं कि अभी वर्तमान में महरास्ट में हमारी सरकार है हमारी पार्टी के जो मुख्य नेता हैं ऑधरनीय एकनाथ सिंदेजी वह highest श्टता। यह सब लोग जानते हैं अभी हमारी सरकार वहाँ चल रहे हैं